Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है, एमसीसी ने कल first round का result पब्लिश किया था और उसको बाद में विड्रॉल कर लिया था। ये किस कारण से विड्रॉल हुआ, इसके लिए मैंने वीडियो बना दिया था। फिर भी मैं आपको यहाँ एक केस की डिटेल बता देता हूँ जिस कारण से ये विड्रॉल हुआ है। तो ये केस Madras High court में फाइल हुआ था। Madras High court में 27 को इसकी हियरिंग थी और 27 को ही ये केस फाइल हुआ था। लेकिन कल इस 27 जनवरी 22 को इस केस का कोई डिसीजन नहीं हुआ है। ये शायद आज या कल में हो सकता है, या तो इसका डिसीजन आज हो सकता है या कल हो सकता है। इसी कारण से इसकी नेक्स्ट हियरिंग डेट भी नहीं दी गई कि कब ये केस हो सकता है। लेकिन जब हियरिंग डेट नहीं दी गई कि मतलब है आज या फिर कल ये केस सुना जा सकता है, तो इसमें ज़्यादा डिले नहीं होगा। अभी स्टूडेंट काफ़ी परेशान हो रहे हैं कि ये counseling और कितना डिले हो जाएगी, तो इसमें ज़्यादा डिले नहीं होगा। अभी जो इसमें केस का कारण है, किस कारण से, क्या रीज़न से केस लगा है, तो ये कंफर्म तो नहीं है, लेकिन जो फर्स्ट दृष्टि में ये केस देखने में आया है उससे ऐसा लग रहा है कि ये जिपमर के जो इंटरनल कैंडिडेट हैं उसके रिगार्डिंग ये केस है। तो इसका आउटकम जैसे भी आता है, जैसे भी इसका कोई अपडेट मिलेगा, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अब काफ़ी स्टूडेंट का डाउट ये भी है कि क्या जो ये result पब्लिश किया है एमसीसी ने, ये पब्लिश किया है, उसमें कोई चेंजिंग होगी क्या? तो मेरे को नहीं लग रहा है कि इसमें कोई चेंजिंग होगी, क्योंकि ये जहाँ तक केस हो सकता है वो जिपमर पुडुचेरी इंटरनल कैंडिडेट का हो सकता है, तो इसमें ज़्यादा चेंजेज हमें देखने को नहीं मिलेगा। और जो बाकी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए तो ये बिल्कुल भी इसमें चेंजिंग देखने को नहीं मिलेगा, ऐसा मेरा मानना है। तो आप निश्चिंत रहें, आपका आपने result देख लिया है तो ठीक है, आपका result अच्छा गया है, seat मिल गई है तो कंग्रेचुलेसन। अगर नहीं मिली है तो आप नेक्स्ट राउंड में ट्राई करें। तो ये जानकारी थी एक ये केस के बारे में और counseling के बारे में। बाकी अपडेट जैसे ही मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।